तो प्यारे बच्चों, हम आपको फिजिक्स के सबसे महत्वपूर्ण चैप्टर विद्युत धारा वाले चैप्टर का पूरा रिवाइज करवा रहे थे, जिसमें सब्जेक्टिव क्वेश्चन हम आपको बता रहे थे और साथ साथ कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी बताते चल रहे थे। पिछले क्लास में हम लोग बहुत सारे सब्जेक्टिव क्वेश्चन देखे थे, बहुत सारे क्वेश्चन का आंसर हम आपको बताए थे, बहुत ही सिंपल तरीके से, बहुत ही समझा करके, बहुत ही बारीकी से आपको बताए थे। और उम्मीद करते हैं कि जितने भी चीज़ आपको बताए थे पिछले क्लास में, सभी चीज़ आप अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। और आज उसके आगे जो शेष बच गए हैं, जितने सारे पार्ट बच गए हैं शेष, जितने सारे टॉपिक बच गए हैं, महत्वपूर्ण टॉपिक जो आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है, सारे टॉपिक हम लोग इस क्लास में कवर कर लेंगे। तो बस कुछ देर तक आप लोग कंसंट्रेट होकर के हमारी बातों को सुनते रहिएगा। पूरे अच्छे तरीके से, पूरे ध्यान से, पूरे मन से, पूरे लगन से आप लोग यहाँ पर समझने की कोशिश करिएगा, तभी आपको चीज़ें समझ में आएगा। क्योंकि जितना सिंपल तरीके से हम आपको पिछले क्लास में बता रहे थे, उससे भी कहीं ज़्यादा सिंपल तरीके से हम आपको आज के इस क्लास में बताने की कोशिश करेंगे। तो आप लोग ध्यान से देखते रहिएगा। और जो भी स्टूडेंट चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि आगे के भी सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए, आज का हमारा सबसे पहला टॉपिक क्या है? आज का हमारा सबसे पहला टॉपिक है पूरे फिजिक्स का सबसे महत्वपूर्ण चैप्टर, पूरे फिजिक्स का सबसे महत्वपूर्ण चैप्टर का सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक ओम का नियम। आप लोग को पता होगा ओम का नियम हर एक वर्ष पूछा जाता है, हर एक वर्ष ओम का नियम पूछा जाता है। तो चलिए आज आपको सबसे पहले ओम का नियम ही हम समझाते हैं कि क्या होता है ओम का नियम। क्वेश्चन कह रहा है कि ओम का नियम क्या है, इसे परिभाषित करें। ओम का नियम क्या है, इसे परिभाषित करें। तो चलिए ओम के नियम के बारे में हम आपको बताते हैं, ध्यान से देखते रहिएगा। विद्युत धारा और विभवांतर के बीच संबंध बतलाने वाले नियम को ओम का नियम कहते हैं। काफी आसान है। विद्युत धारा और विभवांतर के बीच संबंध बतलाने वाले नियम को ओम का नियम कहते हैं। इस नियम के अनुसार अचर ताप पर किसी चालक से प्रवाहित होने वाली धारा, आप लोग ध्यान से सुनिएगा, फिर से हम रिपीट कर रहे हैं, विद्युत धारा और विभवांतर के बीच संबंध बतलाने वाले नियम को ओम का नियम कहते हैं। बस ओम का नियम क्या है तो आपको यहाँ तक लिखना है, विद्युत धारा और विभवांतर के बीच संबंध बतलाने वाले नियम को ओम का नियम कहते हैं। इस नियम के अनुसार अचर ताप पर किसी चालक से प्रवाहित होने वाली धारा चारक, चालक के सिरों के विभवांतर का सीधा समानुपाती होता है। क्या कह रहा है कि किसी चालक से प्रवाहित होने वाली धारा, किसी चालक से प्रवाहित होने वाली धारा चालक के सिरों के विभवांतर का सीधा समानुपाती होता है, यानी कि भी वैरिज आई होता है। क्या होता है? भी वैरिज आई होता है। और अगर हम लोग वैरिज को हटाएंगे तो भी बराबर I R होगा। और आप सभी लोगों को पता होगा कि ओम का नियम क्या है, भी बराबर I R ही होता है, भी बराबर I R. इस पर बहुत सारे न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, आप लोग इस सूत्र को, इस फॉर्मूला को अच्छे तरीके से ध्यान रखिएगा।
अब चलिए आगे कहता है कि ओम के नियम का सत्यापन, ओम के नियम का सत्यापन हम लोग कैसे करेंगे। इस नियम का सत्यापन करने के लिए हमको क्या-क्या चीज़ का जरूरत पड़ेगा, सबसे पहले वो देख लीजिए। इस नियम के सत्यापन के लिए आमीटर, वोल्ट मीटर, चालक तार, दाव कुंजी, बैटरी और परिवर्तनशील प्रतिरोध को लेकर के नीचे गए, नीचे दिए गए चित्र के अनुसार सजा दिया जाता है। ठीक है, आप लोग समझिएगा। पहले आपको क्या लेना है, अमीटर, वोल्ट मीटर, चालक तार, दाव कुंजी, बैटरी, परिवर्तनशील प्रतिरोध को लेकर के इस प्रकार से आपको यहाँ पर सजा देना है। यहाँ पर दाव कुंजी लग जाएगा, बैटरी लग जाएगा, प्रतिरोध लग जाएगा, अमीटर लग जाएगा, वोल्ट मीटर लग जाएगा। इस प्रकार से आपको यहाँ पर पूरे चीज़ को व्यवस्थित कर देना है, सजा देना है। इस प्रकार से आपको अगर एग्जाम में आता है तो फिगर भी बना देना है। उसके बाद जब दाव कुंजी को दबाया जाता है, जब दाव कुंजी को दबाया जाता है तो बैटरी से विद्युत धारा प्रवाहित होती है। जब हम लोग स्विच दे देंगे यानी कि दाव कुंजी को दबाएंगे तो बैटरी से विद्युत धारा का प्रवाहित होता है। विद्युत धारा का मान आमीटर में जबकि विभवांतर का मान वोल्टमीटर से मापा जाता है। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में भी पूछ सकता है कि विद्युत धारा का मान किससे मापा जाता है, तो विद्युत धारा का मान आमी-, आमीटर से मापा जाता है। जो आप सभी लोगों के घरों में मीटर लगा होता है उसी को आमीटर कहते हैं। कितना यूनिट बिजली का खपत हुआ है उससे पता चल जाता है। तो विद्युत धारा का मान आमीटर से जबकि विभवांतर का मान वोल्ट मीटर से मापा जाता है। और जब परिवर्तनशील प्रतिरोध को स्लाइड पर आगे पीछे खिसकाया जाता है, जब पर, जब परिवर्तनशील प्रतिरोध को स्लाइड पर आगे पीछे खिसकाया जाता है तो अलग-अलग स्थितियों में धारा और विभवांतर का मान अलग-अलग प्राप्त होता है। क्या किया जाता है, जब स्लाइड को खिसकाएंगे तो उससे क्या हो जाएगा, खिसकाने से क्या होगा कि विद्युत धारा का मान भी और विभवांतर का मान भी, धारा का मान भी विभवांतर का मान भी, दोनों का मान अलग-अलग बदलते रहता है, जिसे ग्राफ पेपर पर दर्शाने पर सरल रेखा प्राप्त होती है। अगर ग्राफ पेपर पर हम लोग दर्शाएंगे तो कुछ इस प्रकार से सरल रेखा प्राप्त होती है, इस प्रकार से सरल रेखा प्राप्त होती है जो कि ओम के नियम को सत्यापित करता है। बस इतना सा ही आपको लिख देना है, जो कि ओम के नियम को सत्यापित करता है। जब हम लोग स्लाइड को इधर उधर घसकाएंगे तो विद्युत धारा का मान और विभवांतर का मान दोनों अलग-अलग बदलते रहता है, और जब दोनों को व्यवस्थित करेंगे तो एक सरल रेखा प्राप्त होती है और इस सरल रेखा को ही ओम का नियम को सत्यापित करता है। यह सरल रेखा ही ओम के नियम को सत्यापित करता है। यह ग्राफ सीधा समानुपाती के संबंध को दर्शा रहा है। बस ओम का नियम और ओम के नियम को सत्यापित करने के लिए आप लोग इतना समझ जाइएगा। जिनको समझ में नहीं आया फिर से दोबारा रिवर्स कर लीजिएगा, फिर से एक बार देख लीजिएगा, फिर भी नहीं समझ आया फिर से एक बार देख लीजिएगा, एक दो बार देखिएगा, आपको पूरी अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा। चलिए अब अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि एमीटर एवं वोल्ट मीटर की सहायता से किसी चालक तार का प्रतिरोध कैसे ज्ञात किया जाता है।
एमीटर और वोल्टमीटर की सहायता से किसी चालक तार का प्रतिरोध कैसे ज्ञात किया जाता है। आज हम आपको सिर्फ वही क्वेश्चन बताएंगे जो आपके एग्जाम के लिए वीवीआई क्वेश्चन है, बोर्ड मॉडल क्वेश्चन है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। एक्स्ट्रा क्वेश्चन हम आपको बिल्कुल नहीं बताएंगे क्योंकि अब एक्स्ट्रा क्वेश्चन बताने का समय भी नहीं रहा। ठीक है, तो देखिए एमीटर एवं वोल्टमीटर की सहायता से किसी चालक तार का प्रतिरोध कैसे ज्ञात किया जाता है। आप लोग जानते होंगे कि अमीटर एवं वोल्टमीटर की सहायता से किसी चालक तार का प्रतिरोध ज्ञात करने के लिए क्या-क्या लेना पड़ेगा। अमीटर, वोल्टमीटर, चालक तार, दाव कुंजी, बैटरी एवं परिवर्तनशील प्रतिरोध को नीचे दिए गए चित्र के अनुसार सजा दिया जाता है। जिस प्रकार से ओम के नियम में अभी हम आपको बताए किस प्रकार से बताए, यहाँ पर दाव कुंजी यानी कि स्विच रहता है, यहाँ पर बैटरी लगा देंगे, यहाँ पर प्रतिरोध लगा देंगे, यहाँ पर अमीटर हो जाएगा, यहाँ पर वोल्टमीटर हो जाएगा। इस प्रकार से इसको व्यवस्थित करके दिए गए चित्र के अनुसार सजा देते हैं। इतना आपको वहां पर लिखना पड़ेगा। उसके बाद देखिए सेम उसी प्रकार का है, जिस प्रकार से हम आपको बताए कि ओम का नियम क्या होता है उसको सत्यापित करने के लिए बताए, उसी प्रकार से यह वाला भी क्वेश्चन काम करेगा कि एमीटर एवं वोल्टमीटर की सहायता से किसी चालक तार का प्रतिरोध कैसे ज्ञात किया जाता है। कंसंट्रेट होकर के देखिएगा तभी समझ में आएगा, नहीं तो ऊपर से पार हो जाएगा। जब दाव कुंजी को दबाया जाता है, फिर से वही चीज लिखना है, एक क्वेश्चन याद करिएगा तो दोनों क्वेश्चन बन जाएगा। जब दाव कुंजी को दबाया जाता है तो बैटरी से विद्युत धारा प्रवाहित होता है। जब दाव कुंजी को दबाएंगे यानी कि जब स्विच ऑन करेंगे तो बैटरी से विद्युत धारा प्रवाहित होगा। अमीटर से धारा का मान I one एवं वोल्टमीटर से विभवांतर का मान वी वन प्राप्त होता है। जब धारा प्रवाहित होता है तो अमीटर से क्या होता है कि धारा का मान I one एवं वोल्टमीटर से विभवांतर का मान वी वन प्राप्त होता है और उसे लिख लिया जाता है। जब परिवर्तनशील प्रतिरोध को स्लाइड पर आगे पीछे खिसकाते हैं, ओम के नियम को भी सत्यापित करते थे तो स्लाइड को आगे पीछे खिसकाते थे, यहाँ पर भी हम लोग स्लाइड को आगे पीछे खिसकाएंगे तो अलग अलग स्थितियों में धारा का मान क्रमशः I two, I three, I four, I five प्राप्त होता है। कहने का मतलब कि अलग अलग धारा का मान प्राप्त होता है, कभी आई टू, कभी I three, कभी आई फोर, कभी आई फाइव या आई फाइव, यानी कि अलग अलग धारा का मान प्राप्त होता है। और विभवांतर का मान भी अलग अलग प्राप्त होता है जो क्रमशः V two, V three, V four और वी फाइव के रूप में प्राप्त होता है। अब क्या करते हैं, चालक तार का प्रतिरोध ज्ञात कर लिया जाता है जो कि क्रमशः R one, R two, R three, R four एवं आर फाइव होता है। सबसे पहले आपको क्या करना है, देखिए फिर से हम रिवाइज करा देते हैं जो इंपॉर्टेंट चीज है। सबसे पहले स्लाइड को आगे पीछे घसकाएंगे तो धारा का मान अलग अलग प्राप्त होगा। अब अलग अलग प्राप्त होगा तो उसको अलग अलग तरीके से हम लोग यहाँ पर दर्शा दिए हैं। आई टू आप लोग जानते हैं कि विद्युत धारा को आई से सूचित करते हैं, कल ही हम आपको बताए थे कि विद्युत धारा को आई से डिनोट करते हैं। उसके अलावा विभवांतर को भी से करते हैं, प्रतिरोध को आर से करते हैं क्योंकि इसका रेसिस्टेंस होता है अंग्रेजी वर्ड। तो यहाँ पर विद्युत धारा का मान अलग अलग प्राप्त हो रहा है, I two, I three, I four, I five. विभवांतर का मान भी अलग अलग प्राप्त होता है जब हम लोग स्लाइड को खिसकाते हैं तो, तो अलग अलग प्राप्त होता है, कभी we to, कभी we three, कभी we four, कभी वी फाइव प्राप्त होता है इस प्रकार से। और जब उसके बाद हम लोग रेसिस्टेंस यानी कि प्रतिरोध का सूत्र का उपयोग करते हैं तो चालक तार का प्रतिरोध ज्ञात कर लिया जाता है जो कई क्रम से क्या होता है, यह भी अलग अलग होता है। जब विभवांतर अलग अलग है उसके अलावा विद्युत धारा अलग अलग है तो जो प्रतिरोध होगा वह भी अलग अलग होगा, तो प्रतिरोध अलग अलग R one, R two, R three, R four एवं आर फाइव प्राप्त होता है। अब चलिए सावधानी क्या क्या बरता जाता है इस प्रयोग में, इस जो इसको करने में क्या क्या सावधानी हम लोग बरतेंगे। सबसे पहला, अमीटर को श्रेणी क्रम में एवं वोल्टमीटर को समांतर क्रम में जोड़ा जाता है। अक्सर आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछा जाता है कि अमीटर को श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं कि समांतर क्रम में, वोल्टमीटर को श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं कि समांतर क्रम में। तो आप लोग ध्यान रखिएगा, अमीटर को श्रेणी क्रम में, वोल्टमीटर को समांतर क्रम में, अमीटर को श्रेणी क्रम में, वोल्टमीटर को समांतर क्रम में, बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है। और सबसे पहला सावधानी आपको बरतना है कि अमीटर को श्रेणी क्रम में एवं वोल्टमीटर को समांतर क्रम में। दूसरा सावधानी है कि विद्युत परिपथ को पूरा करने के लिए पेंचों को ठीक से कस देना चाहिए ताकि विद्युत परिपथ आराम से पूरा हो सके। अब तीसरा सावधानी क्या बरतना है कि वोल्टमीटर का धनात्मक सिरा ज़्यादा विभव से एवं ऋणात्मक सिरा कम विभव से जुड़ा होना चाहिए, ठीक है। वोल्टमीटर का धनात्मक सिरा जो पॉजिटिव सिरा है उसको ज़्यादा विभव से और जो निगेटिव सिरा है उसको कम विभव से जोड़ देंगे। उसके अलावा चौथा सावधानी है कि जब पठन नहीं लिया जाए तो दाव कुंजी को हटा लेना चाहिए, यानी कि स्विच को ऑफ कर देना चाहिए जब पठन नहीं लिया जाता है उस समय। उसके अलावा क्वेश्चन क्या कह रहा है, अब यहाँ तक आपका यह वाला क्वेश्चन समाप्त हो गया। उसके बाद क्वेश्चन है कि ओम के नियम में कौन कौन सी सावधानी बरतनी चाहिए। ऊपर में आप आपको ओम का नियम बताए थे, तो ओम के नियम में क्या क्या सावधानी बरतनी चाहिए। तो किसी चालक तार का प्रतिरोध ज्ञात करने के लिए किन किन सावधानियों को बरतना चाहिए। देखिए दोनों क्वेश्चन एक ही है। यह वाला जो क्वेश्चन देख रहे हैं, चाहे तो क्वेश्चन आपसे इस प्रकार पूछेगा कि ओम के नियम में कौन कौन सी सावधानी बरतनी चाहिए, या तो क्वेश्चन ये वाला पूछेगा कि ओम के नियम में कौन कौन सी सावधानी बरतनी चाहिए, या फिर इसी क्वेश्चन को उलट करके इस प्रकार से पूछेगा कि किसी चालक तार का प्रतिरोध ज्ञात करने के लिए किन किन सावधानियों को बरतना चाहिए। दोनों क्वेश्चन एक ही है, दोनों का जवाब सेम ही होगा, बस वर्ड अलग अलग है। तो दोनों का जवाब क्या होगा कि ताप को हमेशा अचल रखना चाहिए, ताप को हमेशा अचल रखना चाहिए। ओम के नियम में कौन कौन सी सावधानी बरतनी चाहिए, तो ताप के, ताप को हमेशा अचल रखना चाहिए। अब देखिए ताप को अचल क्यों रखना चाहिए, ताप को अचल रखना चाहिए। आप लोग हमको, हम आपको बता रहे हैं कि ताप को अचल रखना चाहिए, तो जाहिर सी बात है सवाल उठता है कि क्यों हम लोग ताप को अचल रखेंगे भाई। तो देखिए इसका भी जवाब है, ओम के नियम में ताप को अचर क्यों रखा जाता है, यह वाला भी क्वेश्चन पूछ सकता है लघुत्तरीय में। जितने सारे भी क्वेश्चन बन सकते हैं सारे क्वेश्चन हम आपको बताएंगे, बस आप लोग कंसंट्रेट होकर के हमारी बात को सुनते रहिए। ओम के नियम में ताप को अचर क्यों रखा जाता है, तो जब किसी चालक तार का तापमान बदल जाएगा, जब किसी चालक तार का तापमान बदल जाएगा तो उसका प्रतिरोध प्रभावित हो जाएगा, जिससे विद्युत धारा एवं विभवांतर दोनों प्रभावित हो जाएंगे, जिससे पठन की क्रिया ठीक ढंग से नहीं हो पाएगी। इसलिए ओम के नियम में ताप को अचल रखा जाता है। अगर आपसे पूछा जाता है कि ताप को क्यों अचल रखते हैं, तो बस आपको यही पांच लाइन लिख देना है कि जब किसी चालक तार का तापमान बदल जाएगा तो उसका प्रतिरोध प्रभावित हो जाएगा, जिससे विद्युत धारा एवं विभवांतर दोनों प्रभावित हो जाएंगे, जिससे पठन की क्रिया ठीक ढंग से नहीं हो पाएगा। इसलिए ओम के नियम में ताप को अचल रखा जाता है।
उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन कह रहा है कि प्रतिरोधों का संयोजन क्यों किया जाता है। प्रतिरोध जिसको रेसिस्टेंस बोलते हैं, शॉर्टकट में आर बोलते हैं, प्रतिरोध का संयोजन क्यों किया जाता है और कितने प्रकार से किया जाता है। क्वेश्चन दो बन रहे हैं, प्रतिरोध का संयोजन क्यों किया जाता है और कितने प्रकार से किया जाता है। तो जाहिर सी बात है आप लोग ध्यान रखिएगा, प्रतिरोध, सॉरी परिपथ में प्रतिरोधों का मान बढ़ाने या घटाने के लिए प्रतिरोधों का संयोजन किया जाता है। अगर परिपथ में प्रतिरोध का मान बढ़ाना है या फिर घटाना है तो प्रतिरोधों का संयोजन किया जाता है। और प्रतिरोधों का संयोजन दो प्रकार से होता है, आप लोग पढ़े होंगे श्रेणी क्रम और समांतर क्रम। श्रेणी क्रम और समांतर क्रम। ऊपर में भी आपको बताए आमीटर को श्रेणी क्रम में, उसके अलावा वोल्टमीटर को समांतर क्रम में। यह वाला तो वीवीआई है, आप लोग ध्यान रखिएगा। देखिए यहाँ पर साफ तौर से लिखा हुआ है कि प्रतिरोधों का संयोजन दो तरह से किया जाता है, श्रेणी क्रम और समांतर क्रम में। जब प्रतिरोध का मान बढ़ाना रहता है तो उसे श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं, जब प्रतिरोध का मान बढ़ाना रहता है तो उसको श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं। यहाँ से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपसे ऐसे पूछ सकता है कि जब हम लोग प्रतिरोध का मान बढ़ाना रहता है, जब हम लोग को प्रतिरोध का मान बढ़ाना रहता है तो श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं कि समांतर क्रम में जोड़ते हैं। तो जाहिर सी बात है आपको क्या बताना है, श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं। और जब प्रतिरोध का मान घटाना है तब समांतर क्रम में जोड़ते हैं, बढ़ाना है तो श्रेणी क्रम में, घटाना है तो समांतर क्रम में। ठीक है, आप लोग को कंफ्यूज नहीं होना है, उल्टा पुल्टा नहीं कर देना है कि नीचे वाला ऊपर, ऊपर वाला नीचे कर देना है। बढ़ाना है तो श्रेणी, घटाना है तो समांतर क्रम में। अब चलिए क्वेश्चन यहाँ से बन रहा है कि श्रेणी क्रम संयोजन क्या है। बहुत हम बोल रहे हैं कि श्रेणी क्रम, श्रेणी क्रम, समांतर क्रम, तो जाहिर सी बात है बताइए कि श्रेणी क्रम संयोजन क्या है। तो चलिए इसके बारे में भी हम आपको बताते हैं कि श्रेणी क्रम संयोजन क्या है। तो देखिए प्रतिरोधों की ऐसी व्यवस्था, प्रतिरोधों की ऐसी व्यवस्था जिसमें पहले प्रतिरोध का अंतिम छोर दूसरे प्रतिरोध के प्रथम छोर से जुड़ा है। जैसे आप लोग समझिएगा, मान लिया कि यह प्रतिरोध हम लोग ले लिए, यह प्रतिरोध हम लोग ले लिए, इसका पहला छोर कहाँ पर है, यहाँ पर है, अंतिम छोर कहाँ पर है, यहाँ पर है, पहला छोर यहाँ पर है, अंतिम छोर यहाँ पर है। देखिए हम आपको दिखा रहे हैं एरो की सहायता से। आगे तो क्या कह रहा है, श्रेणी क्रम किसे कहते हैं, पहले प्रतिरोध का अंतिम छोर, पहले प्रतिरोध का अंतिम छोर कहाँ पर है, यहाँ पर है, और दूसरे प्रतिरोध का प्रथम छोर, यानी कि अगर हम यहाँ से दूसरा प्रतिरोध लेते हैं तो इसका प्रथम छोर यानी कि ये वाला, यह दोनों आपस में जुड़ा होना चाहिए, यह दोनों आपस में जुड़ा होना चाहिए। इसी को क्या बोलते हैं, श्रेणी क्रम बोलते हैं। उसी प्रकार से आगे हम लोग जितना चाहें उतना प्रतिरोध जोड़ सकते हैं। अगर उसके आगे और प्रतिरोध जोड़ेंगे तो तीसरा प्रतिरोध हो जाएगा, उसका अंतिम छोर पहला छोर जुड़ा हुआ रहेगा। इस प्रकार से आगे हम लोग बढ़ाते रहेंगे। तो आशा करते हैं कि आप लोग श्रेणी क्रम समझ गए होंगे कि प्रतिरोधों की ऐसी व्यवस्था जिसमें पहले प्रतिरोध का अंतिम छोर दूसरे प्रतिरोध के साथ जुड़ा हुआ होता है, दूसरे प्रतिरोध के प्रथम छोर के साथ, और दूसरे प्रतिरोध का अंतिम छोर जो तीसरा प्रतिरोध होता है उसके प्रथम छोर के साथ जुड़ा होता है, और इस प्रकार का संयोजन ही क्या कहलाता है, इस प्रकार का संयोजन ही श्रेणी क्रम संयोजन कहलाता है। आप लोग ध्यान रखिएगा क्या कहलाता है, श्रेणी क्रम संयोजन, जहां पर कि फिगर के माध्यम से आपको दिखाया गया है। यह पहला प्रतिरोध है, दूसरा प्रतिरोध है और यह तीसरा प्रतिरोध है। आप लोग आशा करते हैं कि समझ रहे होंगे, हमारी बात को अच्छे तरीके से समझ रहे होंगे। अगर एक बार में नहीं समझ आता है तो हम बार बार बोलते हैं कि आप रिवर्स करके पीछे से फिर से दोबारा देख लीजिए, फिर से दोबारा पूरे वीडियो को देख लीजिएगा, एक बार, दो बार, तीन बार जरूर आपको समझ में आ जाएगा। लेकिन जहां तक हम कोशिश करते हैं कि आपको सारी बात एक बार में ही समझ में आ जाए। अब चलिए अगला क्वेश्चन हम आपको बताते हैं कि जूल का ऊष्मीय नियम क्या है। जूल का ऊष्मीय नियम क्या है, तो ध्यान से समझिएगा। जब किसी चालक से विद्युत धारा का प्रवाह होता है, जब किसी चालक तार से विद्युत धारा का प्रवाह होता है, जैसे मान लिया कि यह चालक तार है, यह चालक तार है, इससे विद्युत धारा का प्रवाह हो रहा है, तो अगर इससे लगातार विद्युत धारा का प्रवाह होते रहता है तो क्या होता है कि यह चालक तार बहुत अधिक गर्म हो जाता है और कभी-कभी तो इतना अधिक गर्म हो जाता है कि यह गल करके गिर जाता है, उसी को बोलते हैं कि तार गिरा हुआ है। तो क्या होता है कि बहुत अधिक देर उसमें विद्युत धारा का प्रवाह होने से वह गर्म हो जाता है, बहुत अधिक गर्म हो जाता है, जिससे वह गल करके गिर जाता है। और तार जो गिरता है उसका गिरने का यही कारण रहता है कि उसमें ऊष्मीय प्रभाव बहुत अधिक बढ़ जाते हैं, बहुत अधिक वह तार गर्म हो जाता है, जिसके कारण वह गल जाता है। तो देखिए, जब किसी चालक से विद्युत धारा का प्रवाह होता है तो उस चालक में विद्युत धारा के कारण ऊष्मा की उत्पत्ति होती है। किसके कारण? विद्युत धारा के कारण। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछा जा सकता है कि चालक तार में ऊष्मा की उत्पत्ति किसके कारण होता है। चालक तार में ऊष्मा की उत्पत्ति किसके कारण होता है? तो विद्युत धारा के कारण। विद्युत धारा के कारण ही चालक, चालक तार में ऊष्मा की उत्पत्ति होती है। इस ऊष्मा के बारे में एक नियम का प्रतिपादन किया, इस ऊष्मा के बारे में एक नियम का उत्पादन किया जिसे जूल का ऊष्मीय नियम कहते हैं। क्या कहते हैं? जूल का ऊष्मीय नियम कहते हैं। अब यहाँ पर तीन पॉइंट है, आप लोग तीनों को ध्यान रखिएगा। एच वैरीज आई स्क्वायर, पहला होता है एच वैरीज आई स्क्वायर, ऊष्मीय जूल का ऊष्मीय नियम है, आप लोग ध्यान रखिएगा इस नियम के अनुसार क्या होता है। एच वैरीज आई स्क्वायर, इसमें क्या होता है कि आर तथा टी नियत होता है, यानी कि जो प्रतिरोध होता है और समय होता है वह नियत होता है। दूसरा होता है एच वैरीज आर, इसमें आई तथा टी नियत होता है। और तीसरा होता है एच वैरीज टी, इसमें आर तथा आई नियत होता है। बस जूल का ऊष्मीय नियम यही कहता है, आप लोग ध्यान से इसको एक बार अच्छे तरीके से याद कर लीजिएगा। अब चलिए बताते हैं कि विद्युतीय शक्ति क्या होता है। विद्युतीय शक्ति क्या होता है, तो देखिए काफी आसान है, तो समझिएगा आप लोग कि विद्युतीय शक्ति क्या होता है। एक सेकंड में किसी विद्युतीय उपकरण द्वारा, एक सेकंड में किसी विद्युतीय उपकरण द्वारा जितनी ऊर्जा खपत की जाती है, एक सेकंड में किसी विद्युतीय उपकरण द्वारा जितनी ऊर्जा खपत की जाती है उस ऊर्जा खपत को ही उस उपकरण का विद्युतीय शक्ति कहते हैं। जैसे मान लिया कि मोटर चला रहे हैं हम लोग, जैसे मान लिया कि मोटर चला रहे हैं, एक सेकंड में माना कि यह एक यूनिट ऊर्जा का खपत करता है। मोटर कितना खपत कर रहा है? एक सेकंड में एक यूनिट ऊर्जा का खपत कर रहा है। तो क्या कहेंगे कि इस ऊर्जा खपत को ही इस उपकरण का विद्युतीय शक्ति कहते हैं। जितना ऊर्जा खपत कर रहा है उस खपत को ही उस उपकरण का विद्युतीय शक्ति कहते हैं।
विद्युतीय शक्ति को P से सूचित किया जाता है। किस विद्युतीय शक्ति को किसी से, तो P से सूचित किया जाता है और इसका एसआई मात्रक बाट होता है। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछता है कि विद्युतीय शक्ति को किस चीज से निरूपित करते हैं, तो P से, इसका एसआई मात्रक तो बाट होता है, आप लोग ध्यान रखिएगा। अगर फॉर्मूला होता है विद्युतीय शक्ति बराबर क्या हो जाएगा, तो P बराबर W बाई टी होता है। P बराबर W बाई टी विद्युतीय शक्ति का फॉर्मूला होता है, आप लोग ध्यान रखिएगा। P बराबर W बाई टी, जहाँ W की जगह पर हम लोग आई स्क्वायर आर टी भी लिख सकते हैं, आई स्क्वायर आर टी बटा टी, आप लोग यह भी ध्यान रखिएगा। तो विद्युतीय शक्ति आप लोग समझ गए होंगे कि एक सेकंड में किसी विद्युतीय उपकरण द्वारा जितनी ऊर्जा खपत की जाती है उस ऊर्जा खपत को ही उस उपकरण का विद्युतीय शक्ति कहते हैं। इसे P से सूचित किया जाता है, एसआई मात्रक बाट होता है। अब चलिए अगला टॉपिक हम आपको बताते हैं, अगला पॉइंट जो इस चैप्टर में महत्वपूर्ण है। देखिए, अक्सर आपके एग्जाम में पूछा जाता है कि निम्नलिखित बिंदुओं पर टिप्पणी लिखें। कुछ कुछ आपको उपकरण का नाम दे देगा और बोल देगा कि इसके बारे में टिप्पणी लिखें। तो चलिए कुछ पॉइंट हम लोग देख लेते हैं जिस पर कि टिप्पणी लिखना रहता है। सबसे पहला रहता है टिप्पणी विद्युत बल्ब। आपको दे देगा कि विद्युत बल्ब पर एक छोटी सी टिप्पणी लिखें। आप लोग कैसे लिखिएगा, तो देख लीजिए कैसे लिखाता है विद्युत बल्ब पर टिप्पणी। यह विद्युत धारा के उष्मीय प्रभाव पर कार्य करता है। कौन? विद्युत बल्ब। विद्युत बल्ब विद्युत धारा के उष्मीय प्रभाव पर कार्य करता है। विद्युत बल्ब कांच का बना होता है। आप सभी लोग जानते होंगे कि विद्युत बल्ब कांच का बना होता है। ऐसा तो नहीं कि आप लोग के घरों में लोहा का बल्ब लगा हुआ रहता है। सभी के घरों में जो बल्ब रहता है वह कांच का ही बल्ब रहता है। ठीक है, विद्युत बल्ब कांच का बना होता है। इसके अंदर में टंगस्टन का तार होता है। इसके अंदर में टंगस्टन का टंगस्टन का तार होता है। इसका गलनांक लगभग 3000 डिग्री सेल्सियस होता है। यानी कि जो तार होता है टंगस्टन का, देखते होंगे उसके बीच में स्प्रिंग जैसा संरचना बना होता है जो कि जलता है। इसका गलनांक कितना होता है? 3000 डिग्री सी होता है। इसके अंदर के हवा को निकालकर निष्क्रिय गैस भर दी जाती है। मतलब जब बल्ब बनाया जाता है तो उसके अंदर में जो हवा घुस जाता है उस हवा को बाहर निकाल करके उसमें निष्क्रिय गैस भर दिया जाता है ताकि तंतु ऑक्सीकृत न हो सके। यानी कि निष्क्रिय गैस इसलिए भरा जाता है ताकि तंतु ऑक्सीकृत न हो सके, और नहीं तो अगर निष्क्रिय गैस नहीं भरा जाएगा तो तंतु तुरंत ही टूट जाएगा, आपका बल्ब तुरंत फ्यूज कर जाएगा। तो इसलिए उसमें निष्क्रिय गैस भरा जाता है। चलिए उसके बाद क्या पॉइंट कह रहा है कि विद्युत बल्ब, विद्युत हीटर, विद्युत इस्त्री, विद्युत विकिरक और विद्युत फ्यूज, ये सब विद्युत धारा के उष्मीय प्रभाव पर कार्य करते हैं। अगर आपसे लघुत्तरीय प्रश्न में पूछ दिया कि बताइए पांच ऐसे उपकरण का नाम बताइए जो विद्युत धारा के उष्मीय प्रभाव पर कार्य करता है, क्वेश्चन तो बन सकता है। पांच वैसे पांच वैसे उपकरण का नाम बताइए जो विद्युत धारा के उष्मीय प्रभाव पर कार्य करता है, तो क्या हो जाएगा? विद्युत बल्ब, विद्युत हीटर, विद्युत इस्त्री, विद्युत विकिरक और विद्युत फ्यूज। यह जितने सारे भी चीज हैं यह सभी विद्युत धारा के उष्मीय प्रभाव पर कार्य करते हैं। अब चलिए विद्युत हीटर पर टिप्पणी हम आपको बताते हैं। विद्युत हीटर बस थोड़ा सा और थोड़ा सा और क्लास आगे चलेगा, इसके बाद आपका क्लास समाप्त हो जाएगा क्योंकि यह चैप्टर अब समाप्त होने के कगार पर है, इससे बाहर आपका नहीं पूछा जाएगा। चलिए विद्युत हीटर पर टिप्पणी हम लोग लिखते हैं। यह चीनी मिट्टी के खांचे में लपेटा हुआ वक्र आकार का धातु होता है। देखते होंगे विद्युत हीटर का संरचना किस प्रकार से रहता है। एक गोल जैसा संरचना रहता है जो कि चीनी मिट्टी का बना होता है और इसमें कुछ इस प्रकार का तार इसमें लपेटा हुआ रहता है। कुछ इसी प्रकार का तार लपेटा रहता है जिसपे खाना बनाया जाता है। कुछ इसी प्रकार का तार इसमें लपेटा हुआ रहता है वक्र आकार का, जिसको क्या बोलते हैं, वक्र आकार का। यह चीनी मिट्टी के खांचे में लपेटा हुआ वक्र आकार का धातु होता है जो कि नाइक्रोम का बना होता है। जो कि किस चीज़ का बना होता है, जो हीटर का तार होता है, जो इस प्रकार से हम आपको बताए, यह भी नाइक्रोम का बना होता है। यह विद्युत धारा के उष्मीय प्रभाव पर ही कार्य करता है। विद्युत हीटर, जैसा कि ऊपर में भी हम आपको बताएं कि विद्युत हीटर यह भी विद्युत धारा के उष्मीय प्रभाव पर ही कार्य करता है। इसका गलनांक काफ़ी ऊंच होता है और इसी सिद्धांत पर बॉयलर और टेस्टर बनाए जाते हैं। ठीक है, इसी सिद्धांत पर बॉयलर और टेस्टर बनाए जाते हैं, आप लोग ध्यान रखिएगा। विद्युत हीटर का जो तार होता है, ध्यान रखिएगा, कभी-कभी पूछ दिया जाता है कि विद्युत हीटर का जो तार होता है वह किस चीज़ का बना होता है। विद्युत हीटर का जो तार होता है वह किस चीज़ का बना होता है, तो नाइक्रोम का। और नाइक्रोम जो होता है वह निकेल और क्रोमियम से मिलकर के बनता है। निकेल और क्रोमियम से मिल करके ही नाइक्रोम बनता है, आप लोग ध्यान रखिएगा। अब चलिए विद्युत इस्त्री पर टिप्पणी बताते हैं। विद्युत इस्त्री जिसको आयरन बोला जाता है, जिससे कपड़ा प्रेस किया जाता है, विद्युत इस्त्री उसको बोलते हैं। यह उपकरण विद्युत धारा के उष्मीय प्रभाव पर कार्य करता है। जिस प्रकार से विद्युत बल्ब हो गया, विद्युत फ्यूज हो गया, विद्युत हीटर हो गया, उसी प्रकार से विद्युत इस्त्री भी विद्युत धारा के उष्मीय प्रभाव पर कार्य करता है। इसमें नाइक्रोम का पतला पत्ती होता है। इसमें क्या होता है, नाइक्रोम का पतला पत्ती होता है जिसके ऊपर और नीचे अबरक का प्लेट लगा होता है। अबरक का प्लेट क्यों लगाते हैं, आप लोग को मालूम है कि विद्युत इस्त्री में अबरक का प्लेट क्यों लगाते हैं। अबरक का प्लेट इसलिए लगाते हैं क्योंकि अबरक जो होता है वह ऊष्मा और विद्युत का कुचालक होता है। पूरे आयरन में लाइन ना आ जाए, जब आप लोग हाथ से पकड़ करके आयरन को प्रेस करते होंगे तो पूरे आयरन गर्म ना हो, पूरे आयरन में लाइन नहीं आ जाए, पूरे आयरन में विद्युत धारा का प्रवाह नहीं हो जाए, इससे बचने के लिए उसमें अबरक का प्लेट लगाया जाता है, ऊपर में भी और नीचे में भी। यानी कि जो नाइक्रोम का पतला पत्ती होता है उसके ऊपर में भी और उसके नीचे में भी। जैसे देखिए, मान लिया कि बीच में यह नाइक्रोम का पत्ती है तो एक लेयर ऊपर में भी और एक लेयर नीचे में भी, इस प्रकार से इस पर अबरक का पट्टी लगा होता है। जब आप लोग के घर में यदि खराब आयरन पड़ा हुआ होगा तो उसमें देखिएगा भूरे रंग का एक पट्टी होता है, उसी को अबरक का पट्टी बोलते हैं। इसका गलनांक बहुत कम होता है, आप लोग ध्यान रखिएगा, अबरक का प्लेट लगा होता है, इसका गलनांक जो होता है वह बहुत कम होता है। अब चलिए उसके बाद विद्युत विकिरक क्या होता है इसके बारे में हम आपको बताते हैं कि विद्युत विकिरक क्या होता है, यानी कि जितने सारे भी विद्युत धारा के उष्मीय प्रभाव पर कार्य करने वाले उपकरण हैं सभी के बारे में हम आपको आज टिप्पणी बताते हैं। तो विद्युत विकिरक, यह उपकरण विद्युत धारा के उष्मीय सिद्धांत पर कार्य करता है। इसमें चीनी मिट्टी का एक बेलन होता है जिस पर नाइक्रोम का तार लपेटा हुआ रहता है, इसका गलनांक काफी उच्च होता है। बस विद्युत विकिरक के बारे में आपको इतना ही लिखना है कि यह उपकरण विद्युत धारा के उष्मीय सिद्धांत पर कार्य करता है। इसमें चीनी मिट्टी का एक बेलन लगा होता है जिस पर नाइक्रोम का तार लपेटा हुआ रहता है, इसका गलनांक काफी उच्च होता है।
इसके अलावा विद्युत फ्यूज, विद्युत फ्यूज तो आप सभी लोग देखते होंगे, हर एक के घर में बोर्ड लगा होता है, इलेक्ट्रिक बोर्ड, और बोर्ड में फ्यूज लगा होता है, उसमें पतला केस जैसा तार लगा होता है। जब भी परिपथ में धारा का मान बहुत अधिक बढ़ जाता है तो सबसे पहले फ्यूज ही उड़ जाता है। सारे आपके घर के जो उपकरण रहते हैं वह जलने से बच जाते हैं विद्युत फ्यूज के कारण ही। यह एक सुरक्षा युक्ति है, यह एक सुरक्षा युक्ति है जो अतिभारण एवं लघु पतन जैसे घटनाओं से बचाता है। यानी कि जब हाई वोल्टेज हो जाता है या फिर लो वोल्टेज हो जाता है, इससे हमारे घर के सारे उपकरण, टीवी, पंखा, फ्रिज इत्यादि सभी चीज़ों को बचाता है। कौन? विद्युत फ्यूज। विद्युत फ्यूज खुद तो बहुत छोटा है, लेकिन यह बहुत बड़े बड़े उपकरण को आसानी से बचा लेता है। आप लोग ध्यान रखिएगा, कभी कभी पूछ देता है कि विद्युत फ्यूज का निर्माण कैसे किया जाता है, तो ध्यान रखिएगा तांबा तथा टीन या फिर सीसा तथा टीन के मिश्र धातु का प्रयोग किया जाता है, जिसका गलनांक बहुत कम होता है। क्योंकि अगर गलनांक कम नहीं रहेगा तो जल्दी यह नहीं गलेगा और हमारे घर के सारे उपकरण जल जाएंगे। और चूंकि विद्युत फ्यूज का गलनांक बहुत कम रहता है, इसलिए जैसे ही हाई वोल्टेज होता है या फिर जैसे ही लो वोल्टेज होता है, सबसे पहले फ्यूज ही गल जाता है और हमारे घर के सारे उपकरण जलने से बच जाते हैं। तो विद्युत फ्यूज आप लोग ध्यान रखिएगा। अब चलिए हम आपको बताते हैं कि अतिभारण क्या होता है और लघु पतन क्या होता है। अतिभारण जिसको बोलते हैं ओवरलोडिंग और लघु पतन जिसको बोलते हैं शॉर्ट सर्किट। तो चलिए बारी बारी से हम आपको बताते हैं कि अतिभारण क्या होता है और लघु पतन क्या होता है। तो सबसे पहले ध्यान रखिएगा, अतिभारण जिसको अंग्रेजी में ओवरलोडिंग बोलते हैं, यह एक ऐसी घटना है जिसमें जब एक ही समय में बहुत सारे शक्तिशाली विद्युतीय उपकरण को किसी विद्युत परिपथ में जोड़ दिया जाता है तो उस परिपथ में आवश्यकता से अधिक विद्युत धारा का प्रवाह हो जाता है। जैसे विद्युत हीटर हो गया, वाटर हीटर हो गया, विद्युत इस्त्री, फ्रिज, टीवी इत्यादि। कहने का मतलब आप लोग समझिए, एक पतला सा तार हम लोग लेते हैं, एक पतला सा तार हम लोग ले लेते हैं, ठीक है। मान लिया कि यह पतला सा तार ले लिए, यह तार पतला है लेकिन इसमें हम लोग बहुत सारे उपकरण जोड़ दिए, हीटर भी जोड़ दिए, विद्युत हीटर भी जोड़ दिए, वाटर हीटर भी जोड़ दिए, विद्युत इस्त्री यानी कि आयरन भी जोड़ दिए, टीवी भी जोड़ दिए, फ्रिज भी जोड़ दिए। मतलब तार पतला है लेकिन इसमें हम वजन दे दिए बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा इस पर लोड दे दिए, तो इसी को बोलते हैं ओवरलोडिंग। इसी को क्या बोलते हैं? ओवरलोडिंग, और हिंदी में अतिभारण बोला जाता है। ठीक है, समझ गए होंगे आप लोग। यह एक ऐसी घटना है जिसमें जब एक ही समय में बहुत सारे शक्तिशाली विद्युतीय उपकरण को किसी विद्युत परिपथ में जोड़ दिया जाता है तो उस परिपथ में आवश्यकता से अधिक विद्युत धारा का प्रवाह हो जाता है, उसी को ही हम लोग अतिभारण कहते हैं। और लघु पतन किसे कहते हैं आप लोग देख लीजिएगा। लघु पतन किसे कहते हैं? जब किसी कारणवश ठंडा और गर्म तार एक दूसरे के संपर्क में आ जाते हैं। तो समझिएगा आप लोग कि लघु पतन क्या होता है। अभी हम आपको बताएं कि लघु पतन जिसको अंग्रेजी में शॉर्ट सर्किट बोलते हैं। देखिए ध्यान से समझिएगा, दो तार होता है, एक ठंडा तार होता है और एक गर्म तार होता है।
यदि किसी कारणवश या दोनों तार आपस में संपर्क में आ जाते हैं, सट जाते हैं, ठीक है, गर्म तार जो कि ट्रांसफार्मर पर से आता है और ठंडा तार जो कि अर्थिंग वाला तार होता है, यदि किसी कारणवश दोनों तार आपस में संपर्क में आ जाते हैं, सट जाते हैं, तो क्या होता है कि परिपथ में प्रतिरोध का मान बहुत अधिक घट जाता है। प्रतिरोध का मान बहुत अधिक घट जाता है और जैसे ही प्रतिरोध का मान घटेगा तो विद्युत धारा का मान बहुत अधिक बढ़ जाएगा। प्रतिरोध का मान घटेगा तो विद्युत धारा का मान बहुत अधिक बढ़ जाएगा और विद्युत धारा का बहुत अधिक जो प्रवाह होने लगता है उसी को क्या बोलते हैं, लघु पतन बोलते हैं, जिसको अंग्रेजी में शॉर्ट सर्किट बोलते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि लघु पतन भी आप लोग समझ गए होंगे। अब देखिए यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आप लोग समझिएगा। जब मानव शरीर भींगा हुआ नहीं रहता है, जब मानव शरीर भींगा हुआ नहीं रहता है तो उसका प्रतिरोध लगभग तीस हजार ओम होता है, और लेकिन जब मानव शरीर भींगा हुआ रहता है तो उसका प्रतिरोध 200 से 300 ओम होता है। कभी कभार पूछ देता है कि मानव शरीर का प्रतिरोध कितना होता है, तो 200 से 300 ओम होता है, आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि घर के विद्युत परिपथ में कौन-कौन खराबियां उत्पन्न होती है। घर के विद्युत परिपथ में कौन-कौन खराबी उत्पन्न होता है, तो घर के विद्युत परिपथ में निम्नलिखित खामियां उत्पन्न या फिर खराबियां उत्पन्न होता है। सबसे पहला क्या होता है कि तार का पुराना हो जाना। बहुत अधिक दिन जब तार का हो जाता है तो वह तार पुराना हो जाता है। ढीला संयोजन, स्विच खराब हो जाता है, उपकरण खराब हो जाता है, संयोजन तार खुला रह जाता है, यानी कि कहीं जहाँ तहाँ कटपीस रह जाता है। तो पांच खराबी होता है, आप लोग पांचों खराबी को ध्यान में रखिएगा। तार पुराना हो जाता है, ढीला संयोजन हो जाता है, स्विच खराब हो जाता है, उपकरण में खराबी आ जाता है और संयोजन तार खुला रह जाता है। चलिए अब अगला नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, लास्ट क्वेश्चन है, आप लोग इस क्वेश्चन को देख लीजिए। विद्युत खतरा से बचने के लिए क्या-क्या उपाय है। कभी-कभी पूछ देता है कि विद्युत खतरा से बचने के लिए क्या-क्या उपाय है, तो ध्यान रखिएगा विद्युत खतरा से बचने के लिए निम्नलिखित उपाय है। सबसे पहला, किसी भी प्रकार का खतरा होने पर परिपथ का मेन स्विच बंद कर देना चाहिए। परिपथ का मेन स्विच बंद कर देना चाहिए सबसे पहला। दूसरा होता है कि संयोजन बहुत अधिक कसा होना चाहिए। संयोजन जो तार जो तना हुआ रहता है वह बहुत अधिक टाइट होना चाहिए, संयोजन कसा हुआ रहना चाहिए। तीसरा, संयोजन के जगह पर अचालक पदार्थ से ढका होना चाहिए, यानी कि टेप से हम लोग ढक देंगे, पॉलीथीन से ढक देंगे, प्लास्टिक से ढक देंगे, ताकि वो वहाँ पर झटका ना मारे करंट का, ठीक है। तो संयोजन के जगह पर अचालक पदार्थ से ढका होना चाहिए, जिसमें हम लोग टेप का प्रयोग करते हैं आमतौर पर। उसके बाद चौथा है कि जब कभी विद्युत परिपथ का मरम्मत करना हो तो हाथ में रबर के दस्ताने एवं पैर में जूता चप्पल अवश्य पहनना चाहिए। जब भी हम लोग लाइन का वाला काम कर रहे हैं, जब भी हम लोग इलेक्ट्रिक तार को छू रहे हैं, तो हाथ में दस्ताना और पैर में जूता जरूर पहन लेना चाहिए। सही क्षमता वाले फ्यूज का प्रयोग परिपथ में करना चाहिए, यानी कि इतना मोटा फ्यूज नहीं दे देना चाहिए कि बहुत अधिक भी वोल्टेज हो जाए फिर भी फ्यूज नहीं गल रहा है, सारे उपकरण उड़ जा रहे हैं लेकिन फ्यूज नहीं गल रहा है। तो ज़्यादा क्षमता वाले फ्यूज हम लोग को नहीं लगाना चाहिए, सही क्षमता वाले फ्यूज ही लगाना चाहिए।
विद्युतीय उपकरणों में भूतार का प्रयोग करना चाहिए। भूतार जिसको अर्थिंग बोला जाता है, जितने सारे भी विद्युतीय उपकरण होते हैं सभी में भूतार का प्रयोग करना चाहिए। उसके अलावा क्या होता है कि अगर किसी व्यक्ति का संपर्क विद्युत से हो जाता है, मान लिया कि कोई आदमी अगर बिजली के तार में सट जाता है तो उसे कुचालक पदार्थ के माध्यम से हटाना चाहिए, न कि जाकर के हाथ से पकड़ के उसको हटा दिए तो आप भी सट जाइएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए। अगर किसी व्यक्ति का संपर्क विद्युत से हो जाए तो उसे कुचालक पदार्थ के माध्यम से हटाना चाहिए। बस आप लोग इतना ही ध्यान रखिएगा, इतना ही सावधानी बरतना चाहिए। चलिए इसके बाद कुछ महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप लोग के लिए, होमवर्क है, आप लोग नीचे जरूर कमेंट में इसका जवाब बताते चलिएगा। पहला, प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या होता है? हम जवाब बताते हैं एक आध क्वेश्चन का, उसके अलावा सारे क्वेश्चन का जवाब आपको नीचे कमेंट में बताना है। प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या होता है? ओम होता है। एक वोल्ट किसके बराबर होता है? जल्दी से आप लोग नीचे कमेंट में बताइए। एक वोल्ट किसके बराबर होता है? एक वोल्ट किसके बराबर होता है आप लोग को बताना है। विभवांतर का एसआई मात्रक क्या होता है यह बताना है, और विद्युत शक्ति का एसआई मात्रक क्या होता है, यह तीन क्वेश्चन आपको नीचे जल्दी से कमेंट में बताना है। विभवांतर का एसआई मात्रक, विद्युत शक्ति का एसआई मात्रक और एक वोल्ट किसके बराबर होता है यह आपको बताना है। चलिए इसके बाद आपको हम बताते हैं आवेश का एसआई मात्रक कूलाम होता है। कौन विद्युत का सर्वोत्तम सुचालक है तो चांदी हो जाता है। विभवांतर मापने वाले यंत्र को वोल्टमीटर बोला जाता है। अमीटर को विद्युत परिपथ में कैसे जोड़ा जाता है तो श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं। जब किसी चालक तार से विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो गतिशीलीय कण क्या होते हैं? इलेक्ट्रॉन होते हैं, यानी कि चालक तार में गतिशील कण इलेक्ट्रॉन ही होता है। विद्युत बल्ब का तंतु बना होता है टंगस्टन का, आप सभी लोग जानते होंगे। विद्युत बल्ब का तंतु टंगस्टन का बना होता है। धारा मापने में किसका उपयोग होता है तो अमीटर का उपयोग होता है। एक माइक्रो एम्पियर बराबर दस के पावर माइनस छः एम्पियर होता है। एक माइक्रो एम्पियर बराबर दस के पावर माइनस छः एम्पियर। उसके अलावा यहाँ पर पूछ रहा है कि कौन पदार्थ चालक है, कौन पदार्थ चालक है तो कांच नहीं चालक होता है, चीनी मिट्टी नहीं, एल्युमिनियम चालक होता है। अब चलिए अगला नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि विद्युत परिपथ की शक्ति का सूत्र लिखिए। तो शक्ति का सूत्र आप लोग ध्यान रखिएगा, पहला होता है कि P बराबर आई स्क्वायर आर, दूसरा होता है P बराबर वी आई और तीसरा होता है P बराबर we square बटा आर। तीनों सूत्र आप लोग ध्यान रखिएगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन कह रहा है कि के डब्ल्यू एच यानी कि किलो वाट घंटा किसका मात्रक होता है तो विद्युत ऊर्जा का मात्रक होता है। किलो वाट घंटा विद्युत ऊर्जा का मात्रक होता है। भारत में उत्पादित प्रत्यावर्तित विद्युत धारा की आवृत्ति कितना होता है? भारत में उत्पादित प्रत्यावर्ती विद्युत धारा की आवृत्ति 50 हर्ट्ज होता है, आप लोग ध्यान रखिएगा। अब चलिए पूछ रहा है कि के डब्ल्यू एच कितने के बराबर होता है तो एक यूनिट के बराबर होता है। एक यूनिट को ही बोला जाता है एक के डब्ल्यू एच, एक यूनिट को ही बोला जाता है एक के डब्ल्यू एच, आप लोग ध्यान रखिएगा। घरों में विद्युत परिपथ किस क्रम में जुड़ा होता है? घरों में विद्युत परिपथ समांतर क्रम में जुड़ा होता है, आप लोग ध्यान रखिएगा। अब पूछ रहा है कि वोल्ट बटा एम्पियर किसके बराबर होता है? वोल्ट बटा एम्पियर तो प्रतिरोध के बराबर होता है। वोल्ट बटा एम्पियर प्रतिरोध के बराबर होता है। एम्पियर सेकंड किसका मात्रक है? तो आवेश का मात्रक होता है, ध्यान रखिएगा। एम्पियर सेकंड आवेश का मात्रक होता है।
वी वेरीज आई किसका नियम है? ओम का नियम है। ओम का नियम है वी वेरीज आई, और यदि हटाएंगे तो वी बराबर आई आर होता है। अभी अभी हम आपको ऊपर में बताए हैं कि वी वेरीज आई या फिर वी बराबर आई आर ओम का नियम होता है। एक कैलोरी बराबर कितना जूल होता है? एक कैलोरी बराबर कितना जूल होता है? तो चार दशमलव दो जूल होता है। एक कैलोरी बराबर चार दशमलव दो जूल होता है। उसके बाद पूछ रहा है कि प्रतिरोध का सूत्र क्या होता है? तो प्रतिरोध का सूत्र V बटे आई होता है, ध्यान रखिएगा, प्रतिरोध का सूत्र V बटे आई होता है। ओम के नियम में V बराबर आई आर आप सभी लोग जानते होंगे। एक के डब्ल्यू एच कितने जूल के बराबर होता है? तो तीन दशमलव छः गुने दस के पावर छः जूल के बराबर होता है। एक के डब्ल्यू एच कितने जूल के बराबर होता है? तो तीन दशमलव छः गुने दस के पावर छः जूल के बराबर होता है। आप पूछ रहा है कि प्रतिरोधकता का एसआई मात्रक, तो ध्यान रखिएगा प्रतिरोधकता का एसआई मात्रक ओम मीटर होता है। सबसे लास्ट क्वेश्चन, प्रतिरोधकता का एसआई मात्रक ओम मीटर होता है, आप लोग ध्यान रखिएगा। तो चलिए कुल मिलाकर के विद्युत धारा वाले चैप्टर में आपको इतना ही पढ़ना था। जितने सारे भी महत्वपूर्ण सब्जेक्टिव क्वेश्चन थे, जितने सारे भी महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन थे, चाहे वह पाँच नंबर का क्वेश्चन हो, चाहे वह दो नंबर का क्वेश्चन हो, चाहे वह एक नंबर का क्वेश्चन हो, इस चैप्टर के सारे क्वेश्चन हम आपको बहुत ही सरल भाषा में, बहुत ही सिंपल तरीके से कंप्लीट करा दिए। अब हम उम्मीद करते हैं कि इस चैप्टर से आपको एक भी क्वेश्चन नहीं छूटना चाहिए, क्योंकि यह वाला जो चैप्टर है वो पूरे फिजिक्स का सबसे महत्वपूर्ण चैप्टर है और सबसे बड़ा चैप्टर भी हम लोग इसको बोल सकते हैं। सबसे लंबा चैप्टर और सबसे महत्वपूर्ण चैप्टर विद्युत धारा वाला ही चैप्टर है। आपको हम पूरे अच्छे तरीके से कंप्लीट करा दिए। उम्मीद करते हैं कि फिजिक्स में आपका कम से कम दस से पंद्रह नंबर तो जरूर क्लियर हो गया होगा, कम से कम दस नंबर जरूर क्लियर हो जाएगा सिर्फ इस चैप्टर को पढ़ लेने से। तो चलिए आशा करते हैं कि आप सभी लोगों को यह वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा, मज़ेदार रूप से आप लोग क्लास किए होंगे, इंटरेस्टिंग लगा होगा आपको यह पूरा क्लास। तो यदि आपको क्लास अच्छा लगा हो तो जल्दी से आप सभी लोग इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के बीच शेयर भी कर दीजिए, और जो भी स्टूडेंट चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे के भी सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए फिर मिलेंगे हम आपसे अगले क्लास में कुछ इसी प्रकार के महत्वपूर्ण क्लास के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।